Hello students, EAD online classes के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज की शॉर्ट वीडियो में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे ujvn recruitment AE का जो आप लोगों को देखने को मिला। तो इसमें हम लोग ये देखेंगे कि यहाँ पे आप लोगों का कौन कौन से यहाँ पे आप लोगों के सब्जेक्ट्स पूछे जा रहे हैं, क्या क्या वेटेज आप लोगों को देखने को मिल रहा है, कब से आप लोगों का ये फॉर्म स्टार्ट हो रहा है और कब आप लोगों की लास्ट डेट है इसको फॉर्म को फिलअप करने की। तो आप लोग देख रहे हैं कि उत्तराखंड में भी धीरे धीरे वैकेंसीज आना स्टार्ट हो रही है और हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि यूकेपीएससी में भी आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिलेगी AEJE की। तो यहाँ पे अगर हम ujvn recruitment की बात करें, AE की वैकेंसी है जिसमें उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड। इसमें देखिए अगर हम लोग कहें असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट में इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए अगर हम लोग बात करें तो ब्रांच अगर आप लोगों की इलेक्ट्रिकल है तो आप लोग देख सकते हैं कि total number of vacancy, total number of post आप लोगों को छह देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर आप लोगों की ब्रांच मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तो टोटल पोस्ट आप लोगों को चार देखने को मिल रही है। तो दोनों इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल दोनों की अगर हम पोस्ट को कंबाइन करें तो दस पोस्ट आप लोगों को दोनों ब्रांचेस की देखने को मिल रही है। और इसी तरीके से सिविल इंजीनियरिंग की हम लोग कह सकते हैं कि इसमें वैकेंसी ज्यादा देखने को मिल रही है एज कंपेयर टू इलेक्ट्रिकल या एज कंपेयर टू मैकेनिकल। देखिए सिविल में अगर हम लोग देखें तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आप लोगों को दस देखने को मिल रही है, जिसमें चार यूआर की आपको देखने को मिल रही है। इसी तरीके से एक वैकेंसी एसटी की आपको देखने को मिल रही है, चार वैकेंसी आप लोगों की ओबीसी की और एक ईडब्ल्यूएस की देखने को मिल रही है। अगर हम टोटल असिस्टेंट इंजीनियर की यहाँ पे वैकेंसी की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आप लोगों की इक्कीस है। एक जियोलॉजिस्ट की भी यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल रही है जो कि एक ही पोस्ट है। अब बात करते हैं कि फॉर्म आप लोगों का कब से स्टार्ट हो रहा है और साथ ही साथ ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि पूछा क्या जा रहा है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में पूछा क्या जा रहा है, हमें क्या चीज पढ़नी है और क्या चीज नहीं पढ़नी है। इसमें देखिए अगर हम लोग बात करते हैं ए की इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की बात करें या सिविल की बात करें, सेम तरीके से सिलेबस दिया गया है। इसमें अगर हम बात करें तो पार्ट वन और पार्ट टू दो चीज आप लोगों को देखने को मिल रही है। दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। पार्ट वन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें जनरल अवेयरनेस आप लोगों को देखने को मिल रही है, एप्टीट्यूड आप लोगों का आएगा, रीजनिंग आएगा। It mean general awareness, aptitude, reasoning, इन सब का कॉम्बिनेशन करके पचास क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे और इसमें फिफ्टी मार्क्स का ही आप लोगों का होगा। इसी तरीके से अगर हम पार्ट टू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करते हैं तो इसमें अगर आप लोगों की इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल पूछी जाएगी और इसी तरीके से मैकेनिकल ब्रांच की मैकेनिकल और इसी तरीके से सिविल की सिविल पूछी जाएगी। तो यहाँ पे भी आप लोग देखोगे कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप लोगों के होंगे एक सौ छब्बीस और आप लोगों के मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे एक सौ छब्बीस। तो कहने का मतलब एक नंबर का एक क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आप लोग देख रहे हैं कि पचास नंबर के तो आप लोगों के यहाँ पे आप लोगों का पचास नंबर का तो यहाँ पे जनरल अवेयरनेस, एप्टीट्यूड और रीजनिंग देखने को मिल रही है आप लोगों को।
और साथ ही साथ इसमें अगर बात करें तो 126 नंबर की आप लोगों का टेक्निकल पूछा जा रहा है और एक नंबर का एक क्वेश्चन आप लोगों ने ध्यान में रखना है। तीन घंटे की टाइमिंग आप लोगों की होगी और अगर देखा जाए तो टोटल जो मार्क्स है इसके फाइनल सिलेक्शन के वो 200 नंबर है। अब आप कहेंगे कि रिटर्न तो 126 प्लस 50 देखने को मिल रहा है, तो 176 का तो रिटर्न है और 24 नंबर का इंटरव्यू है। तो अगर 176 में अच्छा स्कोर कर लिया तो 24 नंबर में तो आप लोग ले ही आओगे इंटरव्यू में। तो मेन है यहाँ पे रिटर्न, रिटर्न के लिए 176 मार्क्स आप लोगों के लिए है, जिसमें आपका इंटरव्यू 24 नंबर का होगा और जो फाइनल मेरिट बनेगी वो 200 मार्क्स की बनेगी। 200 मार्क्स में से जितने स्कोर जिसने हाईएस्ट किया होगा उसी तरीके से मेरिट में आप लोगों का नाम आएगा। अब इसमें अगर हम लोग बात करें तो देखो आप लोगों के लिए अगर हम लोग कहें तो यहाँ पे सिलेबस अच्छा है, 50 मार्क्स का नॉन टेक है। नॉन टेक को अगर आप लोग बहुत ज्यादा नहीं भी देखते हैं तो यहाँ पे टेक्निकल में आप लोग बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि 126 मार्क्स आप लोगों को देखने को मिल रहा है टेक्निकल। आगे अगर हम लोग बात करें तो रिटन टेस्ट के देखो सेंटर आप लोगों को कहाँ देखने को मिलेंगे। आप सभी को पता है कि उत्तराखंड का स्टेट एग्जाम है, तो उत्तराखंड में इसके सेंटर्स देखने को मिलेंगे, जिसमें रिटन टेस्ट आप लोगों का देहरादून, हरिद्वार, श्रीनगर, पंतनगर, अल्मोड़ा, इन सभी जगह आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये सब उत्तराखंड के डिस्ट्रिक्ट हैं। आपको पता है कि स्टेट सर्विसेज के एग्जाम्स में वहीं सब आपको सेंटर देखने को मिलता है। तो देखो इस फॉर्म को बाहर के स्टेट्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, सबके लिए बराबर अपॉर्चुनिटी है। आगे अगर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो यहाँ पे आप लोगों ने ध्यान रखना है कि आठ सौ रुपये जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए आठ सौ रुपये है, चार सौ रुपये आप लोगों का एससी एसटी कैटेगरी के लिए है। तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है कि जो एससी एसटी कैटेगरी होंगे, जो उत्तराखंड स्टेट के होंगे, उन्हीं के लिए चार सौ होगा, अदरवाइज जो बाहर के स्टेट के हैं वो आठ सौ रुपये ही पे करेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों ने इस तरीके से देखना है इसको अच्छे से। आप लोगों को ये भी पता लग चुका है कि सिलेबस क्या है, आपको एप्लीकेशन फ़ी पता लग चुकी है, आपको एग्जामिनेशन सेंटर्स आप लोगों के कहाँ कहाँ हो सकते हैं ये आप लोगों को पता लग चुका है। और इसमें अगर हम लोग बात करें तो जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो ये एप्लीकेशन है वो कल से स्टार्ट हो चुका है, एक अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो लास्ट डेट है वो तीस अप्रैल है। तो ध्यान रखें तीस अप्रैल तक का वेट ना करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग लास्ट डेट का वेट कर रहे होते हैं और हमारा फॉर्म फिलअप नहीं हो पाता है। तो अगर आप लोग सच में इसमें इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि सिलेबस आप लोगों को पता लग चुका है, तो इस फॉर्म को आप लोग जल्द से जल्द फिलअप कर देना। तीस अप्रैल तक का वेट नहीं करेंगे, उससे पहले इस फॉर्म को आप लोग फिलअप कर लीजिए। साथ ही साथ देखो इंपॉर्टेंट डेट्स मैं बता ही चुकी हूँ कि स्टार्ट डेट की बात करते हैं तो एक अप्रैल और लास्ट डेट की बात करते हैं तो तीस अप्रैल। और इसी तरीके से आपकी एग्जाम डेट अभी आप लोगों का नहीं है फाइनलाइज, लेकिन यहाँ पे देखा जाएगा कि अगस्त सितंबर में आप लोगों का एग्जाम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो एक मोटिवेशनल कोट यहाँ पे है कि practice like you have never won, perform like you have never lost. Practice हम लोगों ने ऐसी करनी है, इतनी मेहनत हम लोगों ने करनी है कि जैसे कि आज तक हम लोग किसी भी चीज में जीते नहीं हो। और हमें ऐसा सोचना चाहिए कि आज तक हमारा कोई भी फॉर्म क्रैक नहीं हुआ है, ठीक है। और जब हम लोग परफॉर्म करने के लिए जाएं तो हम लोगों ने इस तरीके से परफॉर्म करना चाहिए कि आज तक हमारा कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं था जो नहीं निकला है, राइट। तो ये पॉइंट को आप लोगों ने ध्यान में रखना है और हमेशा मोटिवेट रहना है और अच्छे से पढ़ाई करनी है। तो यहीं पे हम लोग इस वीडियो को ओवर करते हैं। होप सो आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए हेल्प करेगी और कहीं ना कहीं लास्ट डेट ध्यान रखना कि 30 अप्रैल आप लोगों की लास्ट डेट है। चलिए, थैंक यू सो मच।